नमस्कार, स्वागत है आप सभी का VK news में और मैं हूं आपके साथ दीपिका पांडे। हिंदी सिनेमा इस समय लोगों के निशाने पर है, या यूं कहें धर्म के खिलाफ कंटेंट दिखाने की वजह से बॉलीवुड के बड़े बड़े स्टार्स की फिल्में बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होते ही बुरी तरह पिट गई। आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा का लोगों ने इसलिए बायकॉट कर दिया क्योंकि उन्होंने फिल्म पीके में हिंदू देवी देवताओं को टारगेट किया था। वहीं हाल ही में अक्षय कुमार का भी यही हाल रहा क्योंकि लोगों का मानना था कि अपनी फिल्म ओ my God में उन्होंने भी यही काम किया था। जबकि रणबीर कपूर की शमशेरा इसलिए पिट गई क्योंकि इसमें विलन के कैरेक्टर को टीका लगाए हुए दिखाया गया था। मतलब लोगों को कंटेंट और कैरेक्टर के नाम पर फिल्म निर्माता कुछ भी नहीं परोस सकते हैं। लेकिन साउथ की अपकमिंग फिल्म adipurush इन सब के बीच बेहद चर्चा में है और इसके पीछे की वजह है adipurush के डायरेक्टर ओम राउत, जो किसी भी कीमत पर इस फिल्म के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहते, नहीं किसी गलती की वजह से वो adipurush के साथ कोई रिस्क लेना चाहते हैं। 500 करोड़ के बजट में तैयार हुई इस फिल्म को लेकर मेकर्स ने तय किया है कि फिल्म में प्रभास अपने डायलॉग खुद नहीं बोलेंगे, बल्कि एक बार फिर शरद केलकर उनकी आवाज बनेंगे और उसके पीछे का कारण बाहुल से जुड़ा हुआ है। आपको बता दें कि राजा मौली की फिल्म बाहुबली के हिंदी वर्जन में शरद ने प्रभास को अपनी आवाज दी थी और वो उन पर खूब फबी थी। लेकिन इसके बाद आई प्रभास की दो फिल्में साहो और राधे श्याम के हिंदी वर्जन में प्रभास ने अपने डायलॉग्स खुद बोले, जो फैंस को पसंद नहीं आए और दोनों ही फिल्में सुपर फ्लॉप साबित हुई थी। साहो और राधे श्याम का बॉक्स ऑफिस पर हाल देखकर मेकर्स वो गलती दोबारा नहीं दोहराना चाहते हैं। साउथ की फिल्मों के हिट होने के पीछे यही राज है कि साउथ इंडस्ट्री के लोग अपनी गलतियां बार बार नहीं दोहराते। इतना ही नहीं, अपनी फिल्म की कामयाबी के लिए वो छोटी सी छोटी बातों का ख्याल भी रखते हैं। आपकी इस खबर पर क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप लगातार देखते रहिए VK news.
VK news, राष्ट्र के नाम।